Hello friend, welcome to my channel. Friend, आज हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप ब्यूटीफुल सा आस्तीन का डिज़ाइन बहुत ही इजी स्टेप में बना सकते हैं। तो आस्तीन की लंबाई सबसे पहले हम नाप लेंगे। आस्तीन की लंबाई हमारी 16 इंच है और आस्तीन की चौड़ाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। नीचे की साइड से हमें हल्का सा इस तरीके से फोल्ड करना है। हल्का सा इस तरीके से फोल्ड करने के बाद आधा इंच के कम की दूरी पे हमें इस तरीके से सिलाई चला देनी है। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप भी एक बराबर में सिलाई चला लें। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने सिलाई चला दी है। इस तरीके से सिलाई चलाने के बाद ऊपर के साइड में भी हमें इस तरीके से इसे फोल्ड करना है। तो इस तरीके से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और आधा इंच के कम की दूरी पे हम इस तरीके से सिलाई चला लेंगे। एक बराबर में हमें सिलाई चलाना है फ्रेंड। तो ऐसी आपको ढेर सारी सिलाई चलानी है, तो ऐसी आप ढेर सारी सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से हमने इस लाइन को भी कंप्लीट कर लिया। अब तीसरे लाइन को भी हम बिल्कुल इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे थोड़ी दूरी पे हम सिलाई चला देंगे एक बराबर में। तो फ्रेंड, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली। इस तरीके से हमने सिलाई चला ली है। अब हमें क्या करना है, चौकोर शेप में एक छोटा सा कपड़ा लेना है। इसे हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। इस तरीके से इसे फोल्ड करने के बाद इसके नीचे के साइड में हम सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से नीचे के साइड में सिलाई चलाने के बाद हम इस तरीके से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। तो फ्रेंड, हमें ऐसी ढेर सारी डिज़ाइन बना लेनी है, जो कि हमने बना लिया ऐसी ढेर सारी डिज़ाइन। अब हम डिज़ाइन को इस तरीके से नीचे की साइड में यहाँ पे लगाएंगे। यहाँ पे डिज़ाइन को लगाकर हम सबसे पहले सिलाई चला लेते हैं इस तरीके से। तो आपको ऊपर की साइड में ही इस तरीके से लगाना है डिज़ाइन को। इस तरीके से डिज़ाइन को लगाने के बाद अब इसके ऊपर के साइड में हम दूसरा डिज़ाइन लगाएंगे। ऊपर के साइड में इस तरीके से कपड़े के अंदर आपको लगाना है और कपड़े के ऊपर आपको सिलाई चलाना है। तो सारे डिज़ाइन को एक बराबर में लगाए फ्रेंड इस तरीके से। अब हम यहाँ पे इस तरीके से इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे कपड़े के ऊपर। अब यहाँ से हम धागा को कट कर लेंगे। यहाँ से इस तरीके से धागा कट कर लेने के बाद अब हम तीसरी डिज़ाइन को लगाएंगे। तो तीसरी डिज़ाइन को भी बिल्कुल इसी तरीके से आपको लगाना है। कपड़े के नीचे की साइड में इस तरीके से हम डालेंगे और कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके ऊपर के साइड में हम सिलाई चला लेंगे।
तो फ्रेंड, इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में बना सकते हैं फ्रेंड, जो कि हमने बहुत ही इजी स्टेप में आपको ये डिज़ाइन बनाना बताया है। तो फ्रेंड, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली। अब हमें क्या करना है, किनारे के साइड में एक बराबर में हमें सिलाई चलाना है। तो हम एक बराबर में यहाँ पे किनारे के साइड में सिलाई चला देंगे। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी सिलाई चलाना है। दूसरे साइड में भी हमें बिल्कुल इसी तरीके से एक बराबर में सिलाई चलाना है। तो यहाँ पे हम धागा को लॉक करके अब दूसरे साइड में सिलाई चला लेते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे नीचे की तरफ इस तरीके से हम जाएंगे सिलाई करते हुए। इस तरीके से फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली। अब आस्तीन के कपड़े को हम इस तरीके से घुमा लेंगे और डिज़ाइन को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। तो डिज़ाइन को इस तरीके से फोल्ड करें और इसके ऊपर सिलाई चला लें। तो हमारा जितना भी सिलाई किया हुआ डिज़ाइन है इसे फोल्ड करते जाए इस तरीके से। बिल्कुल इसी तरीके से आपको तिरछी में फोल्ड करना है। तो यहाँ पे हम तिरछी में एक बराबर में फोल्ड कर लेते हैं फ्रेंड। इस तरीके से आप बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बना सकते हैं और यहाँ से धागा को लॉक करके यहाँ से धागा को कट कर दें। अब नीचे के साइड में अब हम दोबारा फोल्ड करेंगे इस तरफ में। तो इस तरीके से आपको डिज़ाइन को फोल्ड करना है। एक बराबर में आपको फोल्ड करना है फ्रेंड इस तरीके से। बिल्कुल इसी तरीके से आपको दूसरे साइड में भी सिलाई करना है। तो दूसरे साइड में भी बिल्कुल इसी तरीके से हम सिलाई करेंगे। यहाँ से धागा को लॉक कर देंगे। तो फ्रेंड ये देखिए हमने डिज़ाइन बना लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से हमने दूसरे साइड में भी डिज़ाइन बना लिया है फ्रेंड, जो कि हमारा डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब आस्तीन के कपड़े को उल्टा करके डेढ़ इंच कपड़े को हम इस तरीके से नीचे के साइड में लगाएंगे। इस तरीके से सीधी सिलाई चला लेंगे हम। एक बराबर में आपको सीधी सिलाई चलानी है इस तरीके से। इस तरीके से एक बराबर में सीधी सिलाई चलाने के बाद जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है यहाँ से हम कट कर लेंगे। इस तरीके से कट कर लें। अब आस्तीन के कपड़े को सीधा कर लें। अब हम यहाँ से कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करके हम एक बराबर में इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। कपड़े को एक बराबर में फोल्ड करें, कहीं भी आपका ज़्यादा चौड़ा नहीं होना चाहिए और कहीं भी पतला नहीं होना चाहिए, एक बराबर फोल्ड किया हुआ कपड़ा होना चाहिए इस तरीके से। तो फ्रेंड इस तरीके से इसके ऊपर सीधी सिलाई चला ले एक बराबर में, जो कि डिज़ाइन में आप देख रहे हैं कि हमारा सिलाई एक बराबर में है। और सिलाई करते हुए कपड़े को टाइटली खींचे, जिससे आपके डिज़ाइन में फिनिशिंग बहुत ही अच्छा आएगा। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। इस तरीके से फ्रेंड हमने डिज़ाइन बना लिया है। तो फ्रेंड डिज़ाइन बनाने के बाद अब हमें डिज़ाइन में मोती लगाना है। तो फ्रेंड हम मोती ले लेंगे। तो फ्रेंड मोती को हमें कहाँ पे लगाना है, तो हमें सुई धागा लेंगे सबसे पहले हम और मोती को यहाँ पे लगाएंगे इस तरीके से।
यहाँ पे मोती को लगा लेते हैं इस तरीके से। तो फ्रेंड, इसी तरीके से आपको सारे डिज़ाइन में मोती लगा लेना है, एक के बाद एक। तो इस तरीके से हमने मोती लगा लिया है friend. Thanks for watching my video.